सपानिता आजम्खगों हेट स्पीच के मामले में रामपूर कोल्ट ने तीन साल कि सजा सुनाई है इसके बाद घिला पुलिस ने मंड़लाय उक्त आंजने कुमार सेंग की सुरक्षा की समिक्षा करने के बाद साथ पुलिस कर्मियों की अतिरिक्त तैनाती कर दी है कार्याले से लेकर घर तक पुलिस कर्मियों और होम गार्डों की संख्या बढ़ा दी गई है इसके साथ ही कार्याले में बिना जाच के बाद अब किसी को प्रवेश नहीं दिया जाएगा इसके लिए कार्यले के गेट पर मेटल डिटेक्टर लगाया गया है अंडला युक्त आंजिने कुमार सिंग जबरांपूर में जिलाधिकारी के पदपर तैनाथ थे उस दोरान सपानेता आजम खा ने कई हेट स्पीच दी थी इस मामले में सपानेता के खिलाफ प्रात्मी की दर्च की गई थी इसी मामले में कोर्ट ने बीते दिनों सपानेता आजम खा को दोशी करार देते हुए तीन साल के कारवास की सजा सुनाई है सजा होने के बाद से अचानक से मंडला युक्त आंजिने कुमार सिंग सुर्ख्यों में आ गए थे बीते दिनों उनके घर से लेकर कार्याले के सुरक्षा विवस्था की समिक्षा की गई स्पी सिटी अखिलेश भदोरिया वा सीयो सिविल लाइस डॉक्टर अनूप कुमार सिंग मौके पर पहुँच कर सुरक्षा प्रबंध देखे थे अफसरों ने सुरक्षा की समिक्षा करने के बाद कुल 14 पुलिस कर्मियों को मंडलायुक्त के घर और कार्याले के सुरक्षा में तैनात किया है हाला कि अभी तक होमगार्ड गनर और एसकॉल्ट के साथ कुल 7 सुरक्षा कर्मी मंडलायुक्त के साथ रहते थे अब इसे बढ़ा कर दो गुना कर दिया गया है इसके साथ ही मंडला युक्त कार्याले के तीन दर्वाजों से दिन भर फरियादियों और अधिवक्ताओं का आवा गमन रहता था अब केवल मुख्य गेट के छोटे दर्वाजे से आवा गमन को सुनिश्चित किया गया है इसके साथ ही कमिशनर कार्याले के मुख्य गेट पर मेटल डिटेक्टर लगाया गया है बिन अध्जाज के अब किसी को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं होगी सुरक्षा बढ़ाई जाने को लेकर मंडला युक्त आज़ी ने कुमार सिंग ने कहा कि फैसला आने के बाद पुलिस ने समिक्षा करते हुए सुरक्षा बढ़ाई है इसके तहट कार्याले से लेकर घर पर अतिरिक्त सुरक्षा के लिए पुलिस कर्मी तैनाप किये गए है